जय हिंद साथियों, नमस्कार। स्वागत है मित्र आप सभी का आपके अपने चैनल पर। तो आप लोग फटाफट लाइव आ जाएं, क्लास स्टार्ट हो चुकी है जो कि Uttar Pradesh police assistant operator, head operator तथा रेडियो ऑपरेटर के लिए चलाई जा रही है। मित्र ये हिंदी की क्लास नंबर बीस है। इससे पहले मैंने उन्नीस तक अच्छे से कंप्लीट कर लिया है। अगर आपने नहीं देखा है तो चैनल के प्लेलिस्ट में जाकर क्रमावार अध्ययन कर ले, काफ़ी ज़्यादा बेहतरीन टेस्ट चलाया जा रहा है। मित्र आज की क्लास जो है काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाली है, इसलिए सभी भाई बहन मिलकर क्लास को शेयर कर दो और जिस भाई बहन ने क्लास को लाइक नहीं किया है प्लीज़ कर देंगे मित्र। तो चलिए क्लास को स्टार्ट करते हैं और फर्स्ट क्वेश्चन आपके सामने रखते हैं। सभी भाई बहन मिलकर बताओ इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा। फर्स्ट क्या कह रहा है, एक घूंट के रचनाकार कौन है? एक घूंट के रचनाकार कौन है? फटाफट बता देंगे सभी भाई बहन। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट का राइट आंसर क्या हो जाएगा? कोई भी भाई बहन गलती नहीं करेगा, काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट रचना है। जो भी भाई बहन बता रहे हैं बिल्कुल सही बता रहे हैं। एक घूंट जो है मित्र ये जयशंकर प्रसाद जी की है। Right answer option number D बिल्कुल परफेक्ट हो जाएगा। और एक घूंट जो है मित्र ये प्रथम एकांकी मानी जाती है। ये भी पूछा जा सकता है एक घूंट जो है ये क्या है, तो आप कहेंगे एकांकी है, जो कि प्रथम एकांकी मानी जाती है मित्र। Right answer option number D बिल्कुल परफेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर टू आपके सामने है मित्र, इसका राइट आंसर बताना है। जो मांस खाता है के लिए उपयुक्त शब्द है। आपसे पूछ रहा है जो मांस खाता है उन्हें हम एक शब्दों में क्या कहते हैं? फटाफट बता दो मित्र क्वेश्चन नंबर टू का राइट आंसर क्या हो जाएगा, सभी भाई बहन बताएंगे। तो बिल्कुल सही है, जो मांस खाता है उन्हें हम एक शब्दों में सामिष कहते हैं। क्या कहते हैं? सामिष कहते हैं जो मांस खाता है। अगर आपसे पूछता जो मांस नहीं खाता है उन्हें हम एक शब्दों में क्या कहेंगे, तो निरामिष कहेंगे। क्या कहेंगे? निरामिष कहेंगे। लेकिन आपसे यहाँ पूछ रहा है जो मांस खाता है उन्हें क्या कहते हैं, तो सामिष कहते हैं। ऑप्शन नंबर सी वाले सभी भाई बहन बिल्कुल सही हो जाएंगे। नेक्स्ट आपके सामने है क्वेश्चन नंबर थ्री, इसका राइट आंसर बताना है। फटाफट बताओ मित्र इसका राइट आंसर क्या होगा। हिंदी भाषा किस लिपि में लिखी जाती है? फटाफट बता दो मित्र क्वेश्चन नंबर थ्री का राइट आंसर क्या होगा। हिंदी भाषा किस लिपि में लिखी जाती है? सभी भाई बहन बता देंगे इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा। तो जो भी भाई बहन बता रहे हैं देवनागरी लिपि में लिखी जाती है, बिल्कुल सही बता रहे हो। हिंदी भाषा जो है ये देवनागरी लिपि में लिखी जाती है। ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल परफेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट आपके सामने है इसका राइट आंसर बता दो। वर्तमान हिंदी का प्रचलित रूप है।
वर्तमान हिंदी का प्रचलित रूप कौन सा है? फटाफट बताओ मित्र क्वेश्चन नंबर फोर का राइट आंसर क्या होगा? सभी भाई बहन बताएँगे। बता दो मित्र इसका राइट आंसर क्या होगा? वर्तमान हिंदी का प्रचलित रूप। जो भी भाई बहन बता रहे हैं वर्तमान हिंदी का प्रचलित रूप जो है ये खड़ी बोली है, बिल्कुल सही बता रहे हो मित्र। ऑप्शन नंबर सी वाले सभी भाई बहन बिल्कुल सही हो जाएँगे। खड़ी बोली को मित्र कौरवी भी कहा जाता है, याद रखना खड़ी बोली को कौरवी भी कहा जाता है और ये वर्तमान हिंदी का प्रचलित रूप माना जाता है। ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल परफेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट आपके सामने है मित्र क्वेश्चन नंबर फाइव, इसका राइट आंसर बता दो। भारतीय संविधान में किन अनुच्छेदों में राजभाषा संबंधी प्रावधान का उल्लेख है? फटाफट बताओ इसका राइट आंसर क्या होगा। भारतीय संविधान में किन अनुच्छेदों में राजभाषा संबंधी प्रावधान का उल्लेख है? सभी भाई बहन बता देंगे क्वेश्चन नंबर फाइव का राइट आंसर क्या होगा। तो जो भी भाई बहन बता रहे हैं ऑप्शन नंबर ये बिल्कुल परफेक्ट हो जाएगा। अनुच्छेद 343 से तीन सौ इक्यावन तक राजभाषा संबंधी प्रावधान का उल्लेख है मित्र। ऑप्शन नंबर ये वाले सभी भाई बहन बिल्कुल परफेक्ट हो जाएँगे। क्वेश्चन नंबर सिक्स आपसे क्या पूछ रहा है, निम्न में द्वंद्व समास का उदाहरण बताइए। निम्न में द्वंद्व समास का उदाहरण बता दीजिए। क्वेश्चन नंबर सिक्स आपके सामने है। सभी भाई बहन बताओ मित्र इसका राइट आंसर क्या होगा। द्वंद्व समास का उदाहरण आपसे पूछ रहा है, तो जो भी भाई बहन बता रहे हैं पाप और पुण्य जो है ये द्वंद्व समास का उदाहरण है, बिल्कुल सही बता रहे हो मित्र। ऑप्शन नंबर डी वाले सभी भाई बहन बिल्कुल सही हो जाएँगे। नेक्स्ट आपके सामने है क्वेश्चन नंबर सेवन, इसका राइट आंसर बता दो। राइट आंसर क्या हो जाएगा मित्र? आयु में बड़े व्यक्ति को क्या कहेंगे? आयु में बड़े व्यक्ति को क्या कहेंगे? फटाफट बताओ क्वेश्चन नंबर सेवन का राइट आंसर क्या होगा। तो जो भी भाई बहन बता रहे ज्येष्ठ कहा जाता है आयु में बड़े व्यक्ति को, right answer option number D बिल्कुल परफेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट आपके सामने है इसका राइट आंसर बताना है क्वेश्चन नंबर एट, फटाफट बता दो इसका राइट आंसर क्या होगा। फूल सी सुकोमल मृदु भावमयी देवयाना कच के बिना न जी सकेगी, यह निश्चित है। यानी आपसे पूछ रहा है ये जो पंक्ति दी गई है इसमें कौन सा अलंकार है। फटाफट बता दो मित्र इसका राइट आंसर क्या होगा। कोई भी भाई बहन इस पे गलती नहीं करेगा, काफी ज्यादा इजी क्वेश्चन है। तो बिल्कुल सही है, सी देखकर आप बिल्कुल सही बता रहे हो कि इसमें कौन सा अलंकार है, उपमा अलंकार है, बिल्कुल सही बता रहे हो। सम सी सा सरिस जो है मित्र ये उपमा अलंकार के वाचक शब्द होते हैं। तो राइट आंसर ऑप्शन नंबर ये जो भी भाई बहन बता रहे हैं बिल्कुल सही बता रहे हो मित्र। क्वेश्चन नंबर नाइन आपके सामने इसका राइट आंसर बताना है। क्वेश्चन नंबर नाइन क्या कह रहा है, सोहत ओढ़े पीत पट श्याम सलोने गात मानो, यहाँ होना चाहिए था मनो, मनो नील मन सेल पर आतप प्रयोग प्रभात में कौन सा अलंकार है? फटाफट बताओ मित्र, ये जो पंक्ति लिखी गई है इसमें कौन सा अलंकार है? सभी भाई बहन बता दो क्वेश्चन नंबर नाइन का राइट आंसर क्या होगा। सोहा तोड़े पीठ पर श्याम सलोने गाद मनो नील सेल पर आतप प्रयोग प्रभात। फटाफट बताओ मित्र इसका राइट आंसर। तो जो भी भाई बहन बता रहे हैं बिल्कुल सही बता रहे हो। नाइन का right answer option number B उत्प्रेक्षा अलंकार हो जाएगा, क्योंकि मन मानो जन जानो मनो जनो जो है मित्र ये उत्प्रेक्षा अलंकार के वाचक शब्द होते हैं। तो right answer option number B बिल्कुल परफेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट आपके सामने है सूरदास के गुरु थे। सूरदास के गुरु कौन थे यह आपसे पूछ रहा है। तो जो भी भाई बहन बता रहे हैं क्वेश्चन नंबर टेन का बिल्कुल सही बता रहे हो। सूरदास के गुरु कौन थे? वल्लभाचार्य जी थे। ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल परफेक्ट हो जाएगा। जो भी भाई बहन बता रहे हैं ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही हो जाएगा मित्र। क्वेश्चन नंबर इलेवन है आपके सामने, इसका राइट आंसर बताना है। हिंदी वर्णमाला में अयोगवाह वर्ण कौन से हैं? हिंदी वर्णमाला में अयोगवाह वर्ण किन्हें कहा जाता है यह आपसे पूछ रहा है। फटाफट बताओ क्वेश्चन नंबर इलेवन का राइट आंसर क्या होगा मित्र। तो जो भी भाई बहन बता रहे अंक और आह जो है ये अयोगवाह के अंतर्गत आते हैं, बिल्कुल सही बता रहे हो मित्र। ऑप्शन नंबर डी वाले सभी भाई बहन बिल्कुल सही हो जाएंगे। हम आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट करते हैं मित्र, जिस भाई बहन ने क्लास को लाइक नहीं किया है प्लीज़ मित्र क्लास को लाइक कर दो, क्योंकि आपके एक लाइक से मुझे बहुत मोटिवेशन मिलता है। और जो भी भाई बहन हमारे साथ नए हैं मित्र चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को प्रेस कर लेना ताकि क्लास की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने रखते हैं, इसका राइट आंसर बता दो क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व। फटाफट बता दो इसका राइट आंसर क्या होगा। रेणुवन के रचनाकार हैं, वेणुवन के रचनाकार कौन है? फटाफट बता दो इसका राइट आंसर क्या होगा। वेणुवन के रचनाकार। तो जो भी भाई बहन बता रहे हैं वेणुवन के रचनाकार जो हैं ये रामधारी सिंह दिनकर जी हैं। बिल्कुल सही बता रहे हो मित्र, ऑप्शन नंबर डी वाले सभी भाई बहन बिल्कुल सही हो जाएंगे। इनकी बहुत सारी रचनाएं हैं मित्र, इनकी सारी रचनाओं को याद रख लेना। जैसे परशुराम जो है मित्र ये दिनकर जी की रचना है, उर्वशी जो है ये दिनकर जी की रचना है, रश्मिरथी जो है ये दिनकर जी की रचना है, वेणुवन जो है ये भी दिनकर जी की रचना है। तो इनकी सारी रचनाएं याद कर लो मित्र, काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट रहती है। नेक्स्ट आपके सामने है क्वेश्चन नंबर तेरह, इसका राइट आंसर बता दो। निराशा का संधि विच्छेद होता है। निराशा का संधि विच्छेद किस प्रकार होता है वह आपसे पूछ रहा है, और इसमें यह भी बता दो कि इसमें कौन सी संधि है। फटाफट बता दो मित्र क्वेश्चन नंबर तेरह का राइट आंसर क्या होगा। सभी भाई बहन बताएंगे इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा मित्र। निराशा का संधि विच्छेद होता है।
तो जो भी भाई बहन बता रहे हैं निह प्लस आशा बिल्कुल सही बता रहे हो। निराशा का संधि विच्छेद जो है ये निह प्लस आशा होता है। ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल, ऑप्शन नंबर ये बिल्कुल परफेक्ट हो जाएगा। और इसमें कौन सी संधि है मित्र? तो विसर्ग संधि हो जाएगी। निह प्लस आशा इसका संधि विच्छेद होगा और इसमें विसर्ग संधि निहित है मित्र। ऑप्शन नंबर ये बिल्कुल परफेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर चौदह है आपके सामने, इसका राइट आंसर बताना है। फटाफट बता दो, जिस पर क्रिया का प्रभाव पड़े उसे क्या कहते हैं? जिस पर क्रिया का प्रभाव पड़े उसे क्या कहते हैं? फटाफट बता दो मित्र, क्वेश्चन नंबर चौदह का राइट आंसर क्या होगा? सभी भाई बहन बताएंगे जिस पर क्रिया का प्रभाव पड़े उन्हें क्या कहते हैं, ये आपसे पूछ रहा है। तो चौदह का जो भी भाई बहन बता रहे हैं, कर्ता कहते हैं, सब्जेक्ट कहते हैं, बिल्कुल सही बता रहे हो। जिस पर क्रिया का प्रभाव पड़ता है मित्र उन्हें कर्ता कहा जाता है। ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल परफेक्ट हो जाएगा। जो भी भाई बहन बता रहे हैं ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल सही हो जाएगा मित्र। नेक्स्ट आपके सामने मित्र इसका राइट आंसर बता दो। क्वेश्चन नंबर पंद्रह आपके सामने है, फटाफट बता दो मित्र इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा। पंद्रह शायद स्किप हो गया, टाइपिंग में मिस्टेक हुई होगी। फिर सोलह का बता दो इसका राइट आंसर क्या होगा। चर्चा शब्द से बना विशेषण है। चर्चा शब्द से बना विशेषण कौन सा है मित्र? क्वेश्चन नंबर सोलह आपके सामने, फटाफट बता दो इसका राइट आंसर क्या होगा। चर्चा शब्द से बना विशेषण जो है ये चर्चित है। ऑप्शन नंबर ये बिल्कुल परफेक्ट हो जाएगा। जो भी भाई बहन बता रहे हैं ऑप्शन नंबर ये बिल्कुल सही होगा मित्र। नेक्स्ट आपके सामने क्वेश्चन नंबर सत्रह, इसका राइट आंसर बता दो। निम्न में से देशज शब्द का उदाहरण नहीं है। कौन सा इसमें देशज शब्द का उदाहरण नहीं है? फटाफट बता दो मित्र इसका राइट आंसर क्या होगा, सभी भाई बहन बताएंगे। निम्न में से देशज शब्द का उदाहरण कौन सा नहीं है? फटाफट बताओ इसका राइट आंसर क्या होगा। तो जो भी भाई बहन बता रहे हैं अनार बिल्कुल सही बता रहे हो। अनार जो है ये विदेशज शब्द है, ये देशज नहीं है मित्र। ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल परफेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर अठारह आपके सामने, इसका राइट आंसर बता दो। अरबला नाटक के रचनाकार हैं। अरबला नाटक के रचनाकार कौन है? फटाफट बता देंगे सभी भाई बहन। क्वेश्चन नंबर अठारह का राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो बिल्कुल सही है, अरबला नाटक के रचनाकार जो है मित्र ये कौन है? मुंशी प्रेमचंद जी हैं। ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल परफेक्ट हो जाएगा। इनकी और सारी रचना है मित्र, वरदान जो है इनकी काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट रचना है, ईदगाह भी इनकी है, अरबला तो है ही। तो right answer option number D बिल्कुल परफेक्ट हो जाएगा। जो भी भाई बहन बता रहे हैं ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल सही होगा मित्र। क्वेश्चन नंबर उन्नीस आपके सामने है, इसका राइट आंसर बता दो फटाफट सभी भाई बहन। ऐसे शब्द जो बहुव्रीहि समास के अंतर्गत भी आते हैं वह क्या कहलाते हैं?
ऐसे शब्द जो बहुव्रीहि समास के अंतर्गत भी आते हैं वे कहलाते हैं। क्या कहलाते हैं? फटाफट बता दो मित्र इसका राइट आंसर। सभी भाई बहन बताएंगे, गलती बिल्कुल भी नहीं करना है, आप इस क्वेश्चन को पढ़ चुके हैं। तो बिल्कुल सही है, ऐसे शब्द जो बहुव्रीहि समास के अंतर्गत आने हैं उन्हें योग रूढ़ शब्द कहा जाता है। जिसे पंकज जो है मित्र ये योग रूढ़ शब्द भी है, पंकज जो है मित्र ये योग रूढ़ शब्द भी है और बहुव्रीहि समास है। तो right answer option number D बिल्कुल परफेक्ट हो जाएगा। जो भी भाई बहन बता रहे हैं ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल सही होगा मित्र। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी आपके सामने, इसका राइट आंसर बताना है। मन को मथने वाला किस समास का उदाहरण है? मन को मथने वाला किस समास का उदाहरण है? फटाफट बता दो मित्र, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी का राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो मन को मथने वाला यानी मनमथ, तो मनमथ किसे कहा जाता है? कामदेव जी को कहा जाता है। तो इसमें कौन सा समास हो जाएगा? बहुव्रीहि समास। जो भी भाई बहन बता रहे हैं बिल्कुल सही बता रहे हो। मन को मथने वाला यानी मनमथ, और मनमथ किसे कहा जाता है? तो कामदेव जी को कहा जाता है मित्र। तो ऑप्शन नंबर बी जो भी भाई बहन बता रहे हैं बहुव्रीहि समास का उदाहरण हो जाएगा। बिल्कुल सही बता रहे हो, ट्वेंटी का right answer option number B वाले सभी भाई बहन बिल्कुल सही हो जाएंगे। क्वेश्चन नंबर इक्कीस आपके सामने, इसका राइट आंसर बता दो। कायाकल्प के रचनाकार हैं। कायाकल्प के रचनाकार कौन है? फटाफट बता देंगे। क्वेश्चन नंबर इक्कीस का राइट आंसर क्या होगा मित्र? तो जो भी भाई बहन बता रहे हैं कायाकल्प के रचनाकार जो हैं ये मुंशी प्रेमचंद जी हैं। बिल्कुल सही बता रहे हो मित्र। इक्कीस का right answer option number C बिल्कुल परफेक्ट हो जाएगा। कायाकल्प के रचनाकार जो है ये मुंशी प्रेमचंद्र जी हैं। ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही होगा। नेक्स्ट आपके सामने क्वेश्चन नंबर बाईस, इसका राइट आंसर बताना है। प्रेम योगिनी किसका नाटक संग्रह है? फटाफट बता दो, प्रेम योगिनी जो है ये किसका नाटक संग्रह है? फटाफट बताएंगे सभी भाई बहन, इसका राइट आंसर क्या होगा? तो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू का जो भी भाई बहन बता रहे हैं प्रेम योगिनी जो है मित्र ये किसका है? भारतेंदु हरिश्चंद्र जी का है। ऑप्शन नंबर डी वाले सभी भाई बहन बिल्कुल सही हो जाएंगे मित्र। क्वेश्चन नंबर तेईस आपके सामने, इसका राइट आंसर बता दो फटाफट, क्या हो जाएगा? जब किसी वस्तु या व्यक्ति की तुलना किसी दूसरे व्यक्ति या वस्तु से की जाए वहां कौन सा अलंकार होता है? जब किसी व्यक्ति या वस्तु की तुलना किसी दूसरे व्यक्ति, यहाँ व्यक्ति होना चाहिए था, व्यक्ति या वस्तु से की जाए वहां कौन सा अलंकार होता है? फटाफट बताओ मित्र, इसका राइट आंसर क्या होगा? सभी भाई बहन बता देंगे।
तो तुलना की बात की जा रही है ना तो बिल्कुल सही बता रहे हो, वहाँ उपमा अलंकार हो जाएगा, जहाँ तुलना की बात की जाए वहाँ उपमा अलंकार होता है। ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल परफेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट आपके सामने है, इसका राइट आंसर बताना है क्वेश्चन नंबर चौबीस, निम्न में कौन सा तद्भव तत्सम जोड़ा सही नहीं है? फटाफट बता दो इसका राइट आंसर क्या होगा। निम्न में से कौन सा तद्भव तत्सम का जोड़ा सही नहीं है? तो श्रृंगार का श्रृंगार होता है, यहाँ श्रृंगार होना चाहिए था केवल, श्रृंगार का श्रृंगार होता है, उष्ट का ऊठ होता है, लेकिन नजर का आंख नहीं होता मित्र, यही गलत है। ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल परफेक्ट हो जाएगा। दधी का दही होता है, बिल्कुल सही लिखा गया है, लेकिन नजर आंख जो है अलग अलग है। ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल परफेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट आपके सामने क्वेश्चन नंबर पच्चीस, इसका राइट आंसर बता दो, कौन देखते हैं इसमें गलती करता है। काफी ज्यादा इजी क्वेश्चन है, लेकिन घर घर देखकर लोग गलती करेंगे, जो भी भाई बहन गलती करेंगे आज के बाद वो गलती नहीं करेंगे मित्र। आपसे पूछ रहा है प्रतिपल और घर घर कौन सा समास है? प्रतिपल और घर घर में कौन सा समास है, ये आपसे पूछ रहा है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव आपके सामने है। जो भी भाई बहन बता रहे अव्ययी भाव समास बिल्कुल सही बता रहे हो, जिसमें पहला अक्षर जो है मित्र ये उपसर्ग हो, उन्हें क्या कहते हैं? अव्ययी भाव समास कहते हैं। और घर घर देखकर आप सोचते होंगे कि द्वंद्व समास है, नहीं मित्र, जब घर घर हो, दिन दिन हो, रात रात हो, तो वहाँ द्वंद्व समास नहीं होगा। द्वंद्व समास कब होगा? जब एक दूसरे के अपोजिट लिखे हो, जैसे रात हो, दिन हो, भाई बहन हो, राजा रानी हो, तब वहाँ द्वंद्व समास होगा। लेकिन जब सेम वर्ड लिखे हो तो वहाँ द्वंद्व समास नहीं होगा। प्रतिपल में अव्ययी भाव समास है तो घर घर में भी अव्ययी होगा। ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल परफेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट आपके सामने क्वेश्चन नंबर छब्बीस, इसका राइट आंसर बता दो, कंकाल उपन्यास की रचना किसने की? कंकाल उपन्यास की रचना किसने की? फटाफट बताओ क्वेश्चन नंबर छब्बीस का राइट आंसर क्या हो जाएगा। तो जो भी भाई बहन बता रही है जयशंकर प्रसाद जी बिल्कुल सही बता रहे हो। कंकाल, तितली, ये सब किसकी रचना है मित्र? तो जयशंकर प्रसाद जी की है। ऑप्शन नंबर सी वाले सभी भाई बहन बिल्कुल सही हो जाएंगे। ऑप्शन नंबर सी जो भी भाई बहन बता रहे हैं बिल्कुल सही होगा मित्र। क्वेश्चन नंबर सत्ताईस आपके सामने, इसका राइट आंसर बताना है। शायद आगे ये क्वेश्चन था, फिर भी बता दीजिए, हिंदी वर्णमाला में अयोगवाह वर्ण कौन से हैं? हिंदी वर्णमाला में अयोगवाह वर्ण कौन से हैं? तो अंक आह जो है ये अयोगवाह होते हैं। ऑप्शन नंबर फोर बिल्कुल परफेक्ट हो जाएगा। मित्र जिसने क्लास को लाइक नहीं किया है प्लीज कर दो मित्र, क्योंकि आपके एक लाइक से मुझे बहुत मोटिवेशन मिलता है। आप लोग लाइक नहीं करोगे तो मेरे अंदर ऊर्जा नहीं रहती मित्र कि हम आपके लिए क्लास लेकर आएँ। तो प्लीज़ कर दिया करो और कम से कम मित्र क्लास को शेयर कर दिया करो, ताकि और भी फ्रेंड्स हमारे साथ जुड़े उन्हें भी इस क्लास का लाभ मिल सके मित्र। तो प्लीज़ शेयर कर दिया करो।
नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने रखते हैं, क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस, इसका राइट आंसर बताना। ढिंढोरा पीटना मुहावरा किस अर्थ में प्रयुक्त होता है? यानी आपसे पूछ रहा है ढिंढोरा पीटना मुहावरे का उचित अर्थ क्या होगा। फटाफट बताओ क्वेश्चन नंबर क्या है, अट्ठाईस। फटाफट बताओ इसका राइट आंसर क्या होगा। तो बिल्कुल सही है, ढिंढोरा पीटना मुहावरे का उचित अर्थ जो है मित्र ये प्रचार करना होता है। ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही होगा, डींग हाँकना नहीं होगा, प्रचार करना हो जाएगा ढिंढोरा पीटना मुहावरे का उचित अर्थ। नेक्स्ट आपके सामने क्वेश्चन नंबर उनतीस, इसका राइट आंसर बता दो। कौन सा स्त्रीलिंग है? कौन सा स्त्रीलिंग है? चार ऑप्शन आपके सामने दिए गए हैं, इसमें पूछ रहा है कौन सा शब्द स्त्रीलिंग है। फटाफट बताओ सभी भाई बहन इसका राइट आंसर क्या होगा। तो जो भी भाई बहन बता रहे हैं सूचना बिल्कुल सही बता रहे हैं, सूचना दी जाती है इसलिए ये क्या हो जाएगा, स्त्रीलिंग हो जाएगा। बाकी तीनों जो है मतलब ये पुल्लिंग हो जाएंगे, सूचना जो है ये स्त्रीलिंग के अंतर्गत आता है। नेक्स्ट आपके सामने क्वेश्चन नंबर तीस, इसका राइट आंसर बता लो। लौकिक शब्द में प्रत्यय है, लौकिक शब्द में प्रत्यय कौन सा है, फटाफट बता दो क्वेश्चन नंबर तीस का। तो जो भी भाई बहन बता रहे हैं एक प्रत्यय है, बिल्कुल सही बता रहे हो, ऑप्शन नंबर डी वाले सभी भाई बहन बिल्कुल सही हो जाएंगे। नेक्स्ट आपके सामने है, सेना नायक ने रणभूमि में जान दे दी, वाक्य में कौन सा कारक है? तो जो भी भाई बहन बता रही है सेना नायक ने रणभूमि में जान दे दी अधिकरण कारक है, बिल्कुल सही बता रहे हो मित्र, ऑप्शन नंबर डी वाले। बत्तीस क्या कह रहा है आपसे, फटाफट बताओ इसका राइट आंसर क्या होगा। सभी भाई बहन बता देंगे दा धा वर्ण है, दा और धा जो है ये कौन से वर्ण है, मूर्धा है, दंत है, कंठ है या ओष्ठ है। फटाफट बताओ क्वेश्चन नंबर बत्तीस का राइट आंसर क्या हो जाएगा। तो जो भी भाई बहन बता रहे हैं ता वर्ग की ध्वनियां जो है मित्र ये दंत के अंतर्गत आती हैं। जो भी भाई बहन बता रहे हैं ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल परफेक्ट हो जाएगा। और टा वर्ग की ध्वनियां जो है ये मूर्धा के अंतर्गत आती हैं, का वर्ग की ध्वनियां जो है मित्र ये कंठ के अंतर्गत आती हैं और पा वर्ग की ध्वनियां जो है ये ओष्ठ के अंतर्गत आती हैं। तो राइट आंसर क्या होगा, यहाँ पूछा गया था दा धा, तो दंत इसका राइट आंसर होगा। ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल परफेक्ट हो जाएगा मित्र। क्वेश्चन नंबर तैंतीस आपके सामने, खादी के फूल कविता के रचनाकार हैं। खादी के फूल कविता के रचनाकार कौन से हैं, फटाफट बता दो तैंतीस का राइट आंसर क्या होगा। मित्र हम आपके लिए ढाई सौ प्रश्न लेकर आएंगे जो कि साहित्य हिंदी होगी, रचना संबंधित काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट क्लास रहने वाली है, जिसमें मैंने एक क्लास कंप्लीट कर लिया है, बाकी बची हैं चार क्लासेज, वो भी करवा दी जाएगी। उसके बाद सभी क्लास की पीडीएफ आपको हमारे टेलीग्राम और व्हाट्सएप ग्रुप पर मिल जाएगी ताकि आप लोग रिवीजन कर सकें।
फटाफट बता दो इसका राइट आंसर। खादी के फूल कविता के रचनाकार कौन से हैं? तो जो भी भाई बहन बता रहे हैं बच्चन जी है, यानी हरिवंश राय बच्चन जी, बिल्कुल सही बता रहे हो। ऑप्शन नंबर डी वाले सभी भाई बहन बिल्कुल सही हो जाएंगे। क्वेश्चन नंबर चौंतीस आपके सामने रखते हैं, इसका राइट आंसर बताना है। रुक्मणी ने राम को गुलाब का फूल दिया। अच्छा, रेखांकित पद में कारक है। रुक्मणी ने राम को गुलाब का फूल दिया, रेखांकित पद में कारक आपसे पूछ रहा है। फटाफट बता दो इसमें कौन सा कारक है। गलती नहीं करना, कोई भी भाई बहन इसमें गलती नहीं करेगा। को को देखकर कर्म नहीं मारना मित्र, गलती मत करना। तो चौंतीस का जो भी भाई बहन बता रही हैं संप्रदान कारक बिल्कुल सही बता रहे हो, यहाँ दिया जा रहा है तो यहाँ संप्रदान कारक हो जाएगा, सिंपल सी बात है। ऑप्शन नंबर ये बिल्कुल परफेक्ट होगा। नेक्स्ट आपके सामने है क्वेश्चन नंबर पैंतीस, वक्रतुंड में कौन सा समास है? अब इसमें देखते हैं कौन भाई बहन गलती करता है। वैसे तो गलती नहीं करना चाहिए था, काफी ज्यादा इजी क्वेश्चन है। वक्रतुंड में कौन सा समास है? तो पूछ रहा है वक्रतुंड में कौन सा समास है, तो तुंड जो है वक्र है, किसका है? तो गणेश जी का है। तो अब इसमें राइट आंसर क्या हो जाएगा? बहुव्रीहि समास होगा। ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल परफेक्ट हो जाएगा। जिसका तुंड वक्र हो उन्हें क्या कहते हैं? गणेश जी को कहते हैं मित्र। तो ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल सही हो जाएगा। जो भी भाई बहन बता रहे हैं ऑप्शन नंबर डी बहुव्रीहि समास बिल्कुल सही होगा। क्वेश्चन नंबर छत्तीस आपसे क्या कह रहा है, पंडित का विलोम शब्द क्या होता है? पंडित का विलोम शब्द क्या होता है? क्वेश्चन नंबर छत्तीस आपके सामने, फटाफट बता दो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा। तो जो भी भाई बहन बता रहे हैं पंडित का विलोम जो है यह मूर्ख होता है। ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल परफेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट आपके सामने क्वेश्चन नंबर सैंतीस, इसका राइट आंसर बता दो। इनमें से अपादान कारक की विभक्ति क्या है? इनमें से अपादान कारक की विभक्ति क्या है? फटाफट बताओ इसका राइट आंसर क्या होगा। क्वेश्चन नंबर सैंतीस आपके सामने है। अपादान की पूछ रहा है तो से इसका राइट आंसर होगा। जो भी भाई बहन बता रहे हैं ऑप्शन नंबर टू बी बिल्कुल सही बता रहे हैं। ऑप्शन नंबर बी वाले सभी भाई बहन बिल्कुल सही हो जाएंगे। नेक्स्ट आपसे क्या पूछ रहा है, हाथ मलना मुहावरे का सही अर्थ क्या है? हाथ मलना मुहावरे का सही अर्थ क्या हो जाएगा मित्र? फटाफट बता दो सभी भाई बहन इसका राइट आंसर क्या होगा। तो जो भी भाई बहन बता रहे हैं हाथ मलना मुहावरे का उचित अर्थ जो है यह पश्चाताप करना, यानी पछतावा करना, पश्चाताप बिल्कुल सही होगा। ऑप्शन नंबर ये बिल्कुल परफेक्ट हो जाएगा मित्र। जो भी भाई बहन बता रहे हैं ऑप्शन नंबर ये बिल्कुल सही होगा। नेक्स्ट आपसे क्या कह रहा है, चिकना घड़ा होना का क्या तात्पर्य है? चिकना घड़ा, चिकना घड़ा होना का तात्पर्य आपसे पूछ रहा है। फटाफट बता दो क्वेश्चन नंबर उनतालीस का मित्र राइट आंसर क्या होगा। सभी भाई बहन बता दो इसका राइट आंसर, गलती नहीं करना।
तो चिकना घड़ा होना मुहावरे का जो अर्थ होता है मित्र, ये निर्लज्ज होना होता है। ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल परफेक्ट हो जाएगा। जो भी भाई बहन बता रहे हैं ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही होगा। नेक्स्ट आपके सामने इसका राइट आंसर बताना है क्वेश्चन नंबर चालीस। तारे गिनना मुहावरे का सही अर्थ क्या है? तारे गिनना मुहावरे का उचित अर्थ क्या है? फटाफट बता दो इसका राइट आंसर क्या होगा। इसमें मित्र गलती नहीं करना है। कुछ लोग कहेंगे खाली बैठे रहना, कुछ लोग कहेंगे चिंतित रहना, लेकिन देखते हैं कौन बिल्कुल सही बता रहा है। तारे गिनना मुहावरे का उचित अर्थ। तारे गिनना मुहावरे का अर्थ जो होता है मित्र, ये क्या होता है? नींद ना आना। तो नींद कब नहीं आएगी? जब आप चिंतित रहोगे। तो right answer option number B बिल्कुल परफेक्ट होगा। ऑप्शन नंबर बी वाले सभी भाई बहन बिल्कुल सही हो जाएंगे मित्र। तो मित्र आज की क्लास जो है ये आपको कैसी लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना। और जिस भाई बहन ने क्लास को लाइक नहीं किया है मित्र, हम आपसे आखिरी बार रिक्वेस्ट कर रहे हैं, अगर इस क्लास से आपको तनिक भी लाभ मिल रहा हो तो प्लीज़ क्लास को लाइक कर दिया करो और कम से कम अपने दो तीन मित्रों तो, तो इस क्लास को शेयर कर दिया करो ताकि उन्हें भी इस क्लास के बारे में पता चल सके मित्र, और हमारा भी मन लग सके कि बच्चे हमारी क्लास को पढ़ते हैं। तो आज की क्लास आपको कैसी लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना और आज का स्कोर कितना रहा ये भी बता देना ताकि मुझे पता चल सके आपकी तैयारी कितने लेवल की हो चुकी है। तो मित्र आज की क्लास में बस इतना ही।
अब सरकारी नौकरी पाना हुआ और भी आसान। अब आपका सपना होगा अपना। जी हाँ, अगर आप किसी भी गवर्नमेंट जॉब जैसे UP police constable, assistant operator, head operator या फिर रेडियो ऑपरेटर या यूपी लेखपाल या किसी भी गवर्नमेंट जॉब की तैयारी कर रहे हैं तो आपके लिए सुनहरा मौका है। आप YouTube channel exam guruji by Arvind sir के साथ जुड़कर अपनी तैयारी को और भी परफेक्ट बना सकते हैं। इस चैनल के माध्यम से आपको free live classes, recorded classes और गवर्नमेंट जॉब के नोटिफिकेशन आपको टाइम टू टाइम अपडेट मिला करेंगे। इसके अलावा सारी क्लासेस के पीडीएफ, हैंड रिटन नोट्स और बुक्स बिल्कुल फ्री में Telegram channel exam guruji by Arvind sir पर मिलेगा। इसके लिए आप टेलीग्राम पर सर्च करें exam guruji by Arvind sir और फाइल वाले ऑप्शन पर क्लिक करके हर एक क्लास की पीडीएफ, हैंड रिटन नोट्स एवं बुक्स को बिल्कुल फ्री में पा सकते हैं। गाइस, अगर आप मुझे इंस्टाग्राम पर फॉलो करना चाहते हैं तो इंस्टाग्राम पर सर्च करें अरविंद जायसवाल ट्रिपल जीरो और वहां पर भी मुझे डीएम कर सकते हैं। कोई भी समस्या है तो वहां पर भी आप मुझसे संपर्क करना चाहते हैं तो संपर्क कर सकते हैं। इसके अलावा अगर आप फेसबुक पेज को लाइक करना चाहते हैं तो exam guruji by Arvind sir के नाम से फेसबुक पेज है, उसको भी आप लाइक एवं फॉलो कर सकते हैं। तो मेरे प्यारे भाई बहन, आप जुड़े रहिए exam guruji by Arvind sir के साथ, क्योंकि अब आपका सपना होगा अपना, एक सीट कंफर्म है, अब की बार सरकारी नौकरी तुम्हारे हाथों में होगी।